Well, four months to CLAT. CLAT के लिए अब चार महीने बाकी हैं। क्या चीज़ें हमने करनी चाहिए, किस तरह से करना चाहिए, कैसे CLAT क्वेश्चन पूछ सकता है और हमें उसके लिए चार महीने में कैसे तैयारी करनी चाहिए, थोड़ा सा उस चीज़ को आज हम लोग देखते हैं। देखो, इसमें क्या है कि CLAT हमेशा जो क्वेश्चंस पूछता है उसमें सिक्सटी परसेंट जो पेपर होता है वो बनता है जुलाई से लेकर के और नवंबर तक के पेपर में से। चाहे आप पिछले साल का पेपर उठा लीजिए, चंद्रयान का क्वेश्चन था, इसराइल पैलेस्टीन का क्वेश्चन था, ठीक है ना। तो उससे पहले साल का उठा लीजिए, फीफा वर्ल्ड कप था, द्रौपदी मुर्मू थे, उनका अपॉइंटमेंट था, या फिर इससे इसके अलावा एक्सपोर्ट की रिपोर्ट थी जो कि आपके जून और अप्रैल के आसपास की, है ना। तो कहने का मतलब क्या है कि मेजरली जो पोर्शन आता है वो जुलाई से लेकर के नवंबर तक का आता है। तो अब आपको पूरा पूरा सीरियस हो जाना चाहिए, ठीक है ना, उसके हिसाब से ही यहाँ पर काम करना चाहिए। तो यहाँ पर August Month के अंदर हमारी स्ट्रैटेजी क्या होगी, थोड़ा सा इस चीज़ को हम लोग देखते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल, जो बच्चे ड्रॉपर्स हैं, है ना, जो ड्रॉपर्स हैं जिनके पास में और कोई स्कूल वगैरह का बर्डन नहीं है, एकदम फ्री है, कोई ट्वेल्थ पास करने का वगैरह इशू नहीं है, उनको क्या करना है, हमेशा ये भी चीज़ देखें, ड्रॉपर के अंदर भी यहाँ पर दो चीज़ें देखने को मिलेगी। एक वो ड्रॉपर है जो साल भर से बढ़ रहा है, एक वो ड्रॉपर है जिसने बिल्कुल भी कुछ नहीं किया है, ठीक है ना। तो उसके अंदर दोनों के लिए यहाँ पर इश्यूज अलग अलग होंगे, है ना। अखबार दोनों को पढ़ना है, है ना, अखबार यहाँ पर दोनों को पढ़ने का मिलेगा, लेकिन ये ध्यान रखें कि जो शुरू से पढ़ाई कर रहा है वो अखबार को यहाँ पर जो है वो वन वन आवर के आसपास में दे सकता है, उसको कोई दिक्कत नहीं है, एक से डेढ़ घंटा भी दे सकता है, ठीक है ना। लेकिन जिसने अभी तक कुछ नहीं किया है वो अब न्यूज़पेपर को ज़्यादा समय ना दे, ठीक है ना, क्योंकि न्यूज़पेपर आपका नीचे की प्रायोरिटी के अंदर आ जाता है। न्यूज़पेपर को यहाँ पर आप हाफ एन आवर से फोर्टी फाइव मिनट्स ही दें, उससे ज़्यादा अगर आप अब दोगे तो अब यहाँ पर आपकी दिक्कत हो सकती है क्योंकि आपने कुछ भी नहीं कर रखा है, ठीक है ना। तो यहाँ पर इतना ही समय दें। उसके बाद में covering July month news, July month की जो न्यूज़ है उसको कवर करना, उसको देखना और उसकी जो CLAT एक्सप्रेस आए उसको करना है, है ना। इसमें भी ध्यान रखें, ये जो दोनों बच्चे हैं, एक जिसने काफ़ी कुछ कर लिया, एक कुछ नहीं किया है। अगर आपने कुछ भी नहीं किया है तो जुलाई मंथ से शुरू करना CLAT एक्सप्रेस से, और जुलाई और जून ये दो मंथ की एक साथ करनी है। इन दोनों के दस दस पेजेस करके आपको याद करने हैं और उसके बाद में जब ये पूरे हो जाते हैं उसके बाद में फिर पीछे मई मंथ और अप्रैल मंथ वो लेना है, उसके बाद में मार्च लेना है, ठीक है ना। तो इस तरह से हमें चलाना है और CLAT एक्सप्रेस को इस तरह से करना है, ठीक है ना। और जुलाई मंथ के Current Affairs को यहाँ पर अच्छे से करें, ये भी चीज़ ध्यान रखें, जिसके कुछ भी नहीं किया हुआ है वो भी इसको पहले करेगा, जिसके सब कुछ कर रखा है वो भी जुलाई के अंदर जो है वो जुलाई के मैगजीन को जितना जल्दी हो सके कंप्लीट कर ले, वो आगे से आगे अपडेटेड रहे ताकि कोई दिक्कत ना आए, क्योंकि आपके पास समय पूरा है तो कोई दिक्कत वाली चीज़ नहीं है। Revising April May and June month, April May और जून का जो मंथ है उसको यहाँ पर जो है वो रिवाइज़ किया जाए, यानी वहाँ पर जो पहले हमने CLAT एक्सप्रेस कर ली है उसको अब रिवाइज़ करें, है ना। जो पहले कर रखी है उसको रिवीजन करने के लिए हफ्ते में कोई एक दिन लेकर के और पुरानी जितनी भी CLAT एक्सप्रेस है उनको रिवाइज़ कर लें, ठीक है ना। तो ये चीज़ करनी है। अगर किसी के नहीं कर रखी है तो मैंने जैसे आपको बताया कि पहले जुलाई और जुलाई और जून ले, उसके बाद में ये दोनों पूरे हो जाएं, उसके बाद में आपके मार्च और अप्रैल ले। ये भी ध्यान रखें, याद कैसे रहे चीज़ें, याद करने के लिए मल्टीपल रिवीजन लगेंगे। सेवेंटी परसेंट टाइम आपका रिवीजन में जाना चाहिए, है ना। रिवीजन सेवेंटी परसेंट टाइम लेगा तो आपको चीज़ें याद होगी। कैसे लेगा सेवेंटी परसेंट टाइम? तो मैंने जो कल पढ़ा था वो आज मैं वापस पढ़ूंगा, फिर मैं आगे पढ़ूंगा। कल मैंने टेन पेजेस पढ़े थे तो आज मैं इन टेन पेजेस को रिवाइज़ करके फिर आगे पढ़ूंगा। उसके बाद में उसके अगले दिन मैं बीस पेजेस को रिवाइज़ करके फिर आगे बढ़ूंगा। फिर नेक्स्ट डे जो दस पढ़े उसको मिला के थर्टी पेजेस को रिवाइज़ करूंगा, फिर आगे, फिर फोर्टी, फिर आगे, फिर फिफ्टी, फिर आगे, ऐसे करके एट्टी पेजेस तक मेरे को रिवाइज़ करना है। एट्टी के बाद में जब मैं आगे बढ़ूंगा तो इधर से वन टू टेन कम कर दूंगा और एट्टी टू नाइन्टी जोड़ लूँगा, है ना। तो एट्टी का फेज़ आगे से आगे चलता रहेगा। इस तरह से रिवीजन आप करोगे तो आपका रिवीजन भी काफ़ी ज़्यादा समय लेगा और उतना ही ज़्यादा आपको याद होगा, क्योंकि एक ही चीज़ दस दस दिन तक, तक देखी जाएगी, ठीक है ना। तो ये चीज़ के हिसाब से हम लोगों को ये सारी चीज़ें चलानी। ये भी चीज़ ध्यान रखें, रिवीजन जितना ज़्यादा बनेगा उतने ज़्यादा मार्क्स आएंगे, वरना आपको सिर्फ ऐसा लगेगा कि भी चीज़ें पढ़ी हुई तो है लेकिन आ नहीं रही, ठीक है ना। तो ये चीज़ के हिसाब से हमें अप्रैल मई और जून इसको रिवाइज़ करना है। Attempting mocks to see growth, mock के अंदर अगर आपके मार्क्स बारह या तेरह से कम आ रहे हैं तो उसका मतलब ये है कि आपने अच्छा रिवीजन नहीं करा है, ठीक है ना। आपका रिवीजन अच्छा नहीं है, रिवीजन में सुधार की आवश्यकता है। अगर मार्क्स थर्टीन से लेकर के और एटीन के बीच में आ रहे हैं, मतलब रिवीजन ठीक ठीक है, मीडियम रिवीजन है, कुछ एक पार्ट छोड़ रखा है, कुछ एक पार्ट का अच्छा रिवीजन है, बहुत अच्छा और ख़राब दोनों साथ में चल रहे हैं, ठीक है ना। नाइनटीन या ट्वेंटी प्लस अगर मार्क्स आ रहे हैं मतलब रिवीजन अच्छा है, है ना। इसको और सुधार करके और आप ट्वेंटी टू, ट्वेंटी थ्री पर भी ला सकते हैं, बढ़ा भी सकते हैं उससे और ज़्यादा, तो ये भी चीज़ पॉसिबल है। लेकिन आज की डेट में ये क्राइटेरिया को ध्यान रखें। एलपीटी स्टूडेंट्स विशेष रूप से इस चीज़ को ध्यान रखें कि आप लोगों के लिए जो भी डेली current affairs भी डाले जा रहे हैं, आप लोगों के लिए जो वीकली डाला जा रहा है, वो सब चीज़ें जो है वो एलपीटी के स्टूडेंट्स के लिए नहीं है। ये दोनों चीज़ें, चाहे वो डेली current affairs हैं, चाहे वो वीकली जो एनालिसिस है, वो डाले जाते हैं सिर्फ इसलिए कि जो बच्चे नहीं हैं एलपीटी के उनको सारी न्यूज़ पता हो। एलपीटी वालों के लिए हम लोग स्पेसिफिकली CLAT एक्सप्रेस देते हैं, तो आप लोग प्लीज़ CLAT एक्सप्रेस जो दी जा रही है उसके हिसाब से उस पर ही काम करें। आपको ये सब करने की आवश्यकता नहीं है, आपको इसमें से ऑलरेडी जो काम की चीज़ होगी वो दे दी जाएगी, ठीक है ना। तो ये चीज़ के ऊपर हम लोग अपना फोकस रखें।
Coaching without school, coaching ले रहे हैं लेकिन स्कूल नहीं जा रहे हैं तो उनके साथ भी यही सेम चीज़ है, ड्रॉपर वाली सिचुएशन ही उनके साथ में है। तो उनको सबसे पहले अखबार रोज़ पढ़ना है जैसे मैंने बताया, लेकिन अगर सिचुएशन ख़राब है, कुछ भी नहीं किया हुआ है, तो अखबार का समय कम रखना है। आपकी यहाँ पर प्रायोरिटीज़ तीन सेट रखनी है। क्या क्या प्रायोरिटी है तो सबसे पहले ध्यान रखिए, फर्स्ट प्रायोरिटी है CLAT एक्सप्रेस, ठीक है ना। उसके बाद में नेक्स्ट प्रायोरिटी क्या है, क्लास नोट्स। उसके बाद में नेक्स्ट प्रायोरिटी हमारी क्या है, न्यूज़पेपर, ठीक है। तो इस हिसाब से हमें चलना है, CLAT एक्सप्रेस, क्लास नोट्स और न्यूज़पेपर, ठीक है ना। इसके बाद में आगे क्या देखने को मिलता है, जुलाई मंथ के अंदर जो न्यूज़ थी, जैसे ही आपकी मैगजीन आ जाती है जुलाई की, हाथों हाथ उसको कंप्लीट करें, है ना। पहले ये चीज़ देखने को मिलती है। उसके अलावा जो जून है, जो मई है, जो कि रिसेंटली किया गया है, उनको हफ्ते में एक दिन करके रिवाइज़ करें, ठीक है ना। कोचिंग के साथ, क्योंकि स्कूल आप लोग नहीं जाते हैं तो ड्रॉपर्स के जैसी ही सिचुएशन है, ये ध्यान रखें। ड्रॉपर्स के साथ में बातचीत में रहें ताकि फीलिंग ऑफ कॉम्पिटिटिवनेस आप लोग के अंदर बनी रहे, जिससे कि काफ़ी बेनिफिट देखने को आपको मिलेगा, है ना। Revising April, May and June month, पहले वाले मंथ को रिवाइज करना है जैसे हमने बात करी थी। Attempting mocks to see growth, ये लोग भी मॉक दें और उसके साथ में ग्रोथ को यहाँ पर देखिए, इसमें गौर करें कि थोड़ा सा समय जो आप यहाँ पर अपने स्कूल्स को देना चाह रहे हैं तो स्कूल का टाइम पीरियड यहाँ पर जो है उसको थोड़ा कम करना पड़ेगा। अगर आप आर्ट्स सेक्शन के हैं तो आर्ट्स वाले बच्चे सिक्सटी सेवेंटी परसेंट टाइम दे सकते हैं पढ़ने को, लेकिन अगर आप कॉमर्स या फिर साइंस के हैं तो थर्टी टू फोर्टी परसेंट टाइम यहाँ पर जो है, सॉरी, अगर आर्ट्स वाले हैं तो वो सेवेंटी परसेंट टाइम CLAT को दे सकते हैं, लेकिन अगर साइंस और साइंस और आपके जो बाकी सब्जेक्ट्स हैं तो ऐसी सिचुएशन के अंदर आपको वहाँ पर अच्छा खासा टाइम देना पड़ेगा। तो कोशिश करें कि जुलाई, अगस्त और सितंबर तक आपका काफ़ी पार्ट वहाँ पर कंप्लीट हो जाए, ताकि आप जो है वो अपना कंप्लीट फोकस लास्ट के दो से तीन महीने में CLAT पे कर सकें, है ना। ताकि बाद में जब जनवरी और फरवरी में आप आओगे तो आपको सिर्फ रिवीजन उसका करना होगा या फिर इतना करना होगा कि आप मार्क्स ला सकें। हम ट्वेल्थ को भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते, ये ध्यान रखिएगा, ये मस्ट है। ट्वेल्थ को कॉम्प्रोमाइज़ करके कोई फ़ायदा नहीं होगा, है ना। ट्वेल्थ को कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है हमें, तो उस हिसाब से यहाँ पर चीज़ें चलेगी, है ना। Attempting mocks to see growth, आपको भी मॉक्स में मार्क्स लाने हैं और उतने ही लाने हैं, क्योंकि CLAT सबको बराबर आंकेगा। तो बारह नंबर से कम है मतलब रिवीजन अच्छा नहीं है, और अट्ठारह उन्नीस से कम है मतलब ठीक ठीक है, इससे ऊपर है उन्नीस से या बीस से ऊपर है तो रिवीजन अच्छा है, ठीक है ना। ये चीज़ है। एलपीटी के स्टूडेंट्स क्या करें तो कंप्लीट तरीके से क्लासेस अटेंड करें, टीचर से डाउट पूछें और बैकअप आगे से आगे तैयार रखें चीज़ें, ओके।
School with coaching, school और कोचिंग अगर साथ में है तो कोशिश करें कि स्कूल का काम टाइमली कंप्लीट हो, ठीक है ना। अगर हमें अखबार पढ़ना है इसके अंदर तो कोशिश करें जैसे न्यूज़पेपर एनालिसिस है, न्यूज़पेपर का जो एनालिसिस है उसको देख लिया, ठीक है ना, एनालिसिस देख करके और काम चला लिया। तो अगर अपनी सिचुएशन ख़राब है तो एनालिसिस देख लो, ठीक है ना। दूसरी चीज़ क्या है कि आपको अगर एनालिसिस बैठ रहा है तो उसको देख लो, और नहीं तो आप जो है वो फटाफट से स्किम कर सकते हो कि बेसिक न्यूज़ देख लिया अपन ने। दूसरी चीज़ हमें क्या करनी है कि न्यूज़पेपर की प्रायोरिटी जैसे मैंने आपको बताया लास्ट में आती है, है ना। फर्स्ट प्रायोरिटी CLAT एक्सप्रेस करनी है, फिर क्लास नोट्स और फिर न्यूज़पेपर, ठीक है ना। तो अभी तक अगर नहीं करा है कुछ, ठीक है ना, तो ऐसे में अगर आप स्कूल जा कर के करते हो तो कम से कम आपको जो है वो तीन से चार घंटे तो CLAT को देने पड़ेंगे, है ना। ऐसे में कोशिश करें कि जो एक से डेढ़ घंटा GK को मिल रहा है उस पार्ट के अंदर हम लोग जो हैं वो अखबार को इंक्लूड ना करें, अखबार के अलावा डेढ़ घंटा दें और उसके अंदर जो लेटेस्ट वाली CLAT एक्सप्रेस है उसको कंप्लीट कम से कम अच्छे से कर लें। जुलाई मंथ के जो भी Current Affairs हैं, CLAT एक्सप्रेस है, उसको अच्छे से कंप्लीट करें, ठीक है ना। इसके बाद में क्या देखने को मिलता है कि CLAT एक्सप्रेस अगर आप लोग कर पा रहे हैं तो उसके साथ में संडे वाला दिन, जिस दिन आपकी स्कूल भी नहीं होती है, कोशिश करें ये सारा जो पार्ट पहले रिवाइज़ किया था, पहले देखा था, याद किया था, उसको रिवाइज़ कर लें ताकि वो कहीं जाए ना, ठीक है ना। इसके साथ में मॉक्स हमेशा हमको अटेम्प्ट करने हैं। अगर मान लीजिए मॉक वाले दिन स्कूल है तो वापस आके अटेम्प्ट करने हैं, ऑनलाइन नहीं करना है, ऑफलाइन ही करने हैं। और जो लोग ऑनलाइन हैं उनको भी मैं बता दूं कि ऑनलाइन भी ऑफलाइन पेपर दे करके और फ़ोटो खींच करके आप भेज सकते हो अपनी ओ एम आर शीट का, ठीक है ना। तो वो भी यहाँ पर जो है वो चेक होता है ताकि इससे आपकी ऑल इंडिया रैंक आ जाए। तो प्लीज़ ऐसा मत करें कि ऑफलाइन मॉक दे रहे हैं और हम लोग जो है वो डाल ही नहीं रहे हैं अपनी ओ एम आर को। अगर आप नहीं डालोगे तो आपको पता कैसे चलेगा कि आप कंपटीशन में कहाँ हो। ये ट्वेल्थ का एग्जाम तो है नहीं, है ना। तो कंपटीशन में कहाँ हो उस चीज़ को जानने के लिए ऑनलाइन उस चीज़ को डालें, पोर्टल के ऊपर डालोगे तो फ़ायदा होगा, ठीक है ना। एल पी टी स्टूडेंट्स क्लासेस के अंदर यहाँ पर एडजस्टमेंट करें, इस चीज़ को ध्यान रखें कि क्लासेस किस हिसाब से कैसे कैसे आपको लेनी है और कहाँ पर क्लासेस में एडजस्टमेंट किया जा सकता है जिसके अंदर आपका डाउट सॉल्व टाइम पे हो और आप अपनी क्वेरीज टाइमली निकाल सकें, ठीक है ना। तो ये चीज़ हमें जो है वो यहाँ पर देखनी है जो कि हमने ध्यान दिया है। अब समय ऐसा नहीं रहा है कि आराम से काम किया जा सके, अब समय आ चुका है कि हम लोग थोड़ी ज़्यादा मेहनत करें, जो हमारा पेस ऑफ रीडिंग है, पेस टू लर्न है, उसको बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि अब समय जो है वो निकट आ रहा है पेपर का, तो यहाँ पर ज़्यादा तैयारी आवश्यक है। Okay, so thank you very much.